हेलो दोस्तों सभी किसान भाईयों को मेरा राम रावन आज हम बताने जा रहे हैं आपको पोदों के बारे में क्या आपको पता है पोदे कव्य कैसे लगाने चाहिए अक्सर हम लोग पोदे लगाते तो जरूर है लेकिन जब बढ़ता नहीं है सूख जाता है तो हम यह लगाते हैं कि हमने गरत पोदा कर लिया है लेकिन यह सिर्फ हमारी सोच होती है सच तो यह है दोस्तों कि हम पोदा लगाने में कोई न कोई गरती कर बैठते हैं जिससे उसमें कमी रह जाती है और उसको सही पोसर तत्व नहीं मिल पाते हैं और वह सूख जाता है आज इस लेक के माद्जम से हम आपको पोदा लगाने में क्या-क्या सावदाने बतने चाहिए उसके बारे में बताना जा रही है दोस्तों तो ध्यान से सुनिए या लिख लिजिए पोदा गड़े में उतनी गराई में लगना चाहिए चितनी गराई तक वह नरसरी या गंबले में या पोलोथिन की ठैली में था अधिक गराई में लगाने से तने को हानी पहुच सकती है और कम गराई में लगाने से जड़े मिट्टी के बाहर रह सकती है जिससे आपके पोदे को छटी पोच सकती है पोदर लगाने के पूर उसकी अधिकांस प्रत्या तोड़ देने चाहिए लेकिन उपरी भाग की चार-चार प्रत्या लगी रहने देना चाहिए पोदे में अधिक प्रत्या रहने से उसके वजन ज़्यादा हो जाता है और उसका हवा में तूट जाने का संभावनों ज़्यादा रहती है पोदा अपने परिणाम नहीं दे पाता भूमी से पानी नहीं कीच पाता क्योंकि जड़े क्रिया सिल नहीं हो पाती अत्य पोदे के अंदर जल की कमी हो जाती है और पोदा मर भी सकता है पोदे का कलम किया हुआ इस्तान अर्थात मूल गरंच और साप टंकुर डालिय मिलन बिंदू भूमी में उपर रहना चाहिए इससे मिट्टी में दबाव बना रहता है और मिट्टी में गलने सडने की सड भी सकता है पोदा लगाने के पश्चात मिट्टी के आसपास की मिट्टी अच्ची तरह दबा देने चाहिए जिससे सिचाई करने में पोदा टेडा ना हो पाए पोदा लगाने के तुरंत बादी सिचाई करने चाहिए जहां तक संभाव हो पोदे को साम के समय लगाना चाहिए यदि पोदे दूर के इस्तान से लाए गए हैं तो उन्हें पहले गमले में रखकर एक सब्ता के लिए सायदार इस्तान पर रख दें इससे पोदे के आवा गमन में वोई छपी पूरी हो जाती है इसके बाद उन्हें गड़ों में लगाना चाहिए या गमलों में लगा जाना चाहिए जो पोदे लगाए जाए उन्मन निमलिक गुन होने चाहिए पोदे की उम्र कम से कम दो वर्स एक वर्स होने चाहिए जितना चोटा पोद आपका होगा उतना ही अच्छा होगा ऐसे पोदे कलमी या ग्राफ टेंट पोदे कहलाते हैं ऐसे पोदे में अपने प्रेतक ब्रक्स से कम से कम गुनों से विबिनता होती है बीज से इस्तान किये गये पोदे प्रतिक्रण गुणों से इस्थित नहीं रह पाते पोदे अपने किस्मों के अनुसार सही होने चाहिए अता पोदे विश्वशने नर्शरी से ही खड़िदे ऐसी नर्शरी से पोदे नहीं लेन चाहिए जिससे मरात व्रक्ष ना हो फले वे उत्तम रहते हैं, पोदे का मिलन बिंदु अच्छी तरह जुड़ा होना चाहिए पोदे ओजस्वी तेजी से बढ़ता हुआ हो, पोदा पोलोथीन या गंबले में लगा हुआ हो ऐसे पोदे लगाने पर हम पर कम मरते हैं यदि पोदे नर्शी से उखाड़े गए हो तो उनकी जड़ों में पर्याप्न मिट्टी का पिंड होना चाहिए थैंक्यू दोस्तों, अगर आपको हमारा ये चल न्यूज पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक वे सब्सक्राइब किर जिए, वे सेयर किर जिए हमारी वीडियो इसी तरह से आपको मिलती रहेंगे, अच्छे अच्छे जानकाविया मिलती रहेंगे, प्लीज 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 राम राम जी जा तरह सेयर किर जो जिए हगे, उल्यकित है, तरह किर जिए टानकाविया तो प्लीजज तरह से आपको नोचको प्लीजज प्लीजए मिलती वेसे तरह समद किर जिए